हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका कृषि क्रांति के इस यूट्यूब चैनल पे। कुछ Universities हैं जिन्होंने आपके डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट किए हैं ICAR UG के लिए और उनके रीज़न क्या-क्या थे वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले हम बात करें, शुरुआत करते हैं आनंद से। लास्ट ईयर तक क्या था कि जूनागढ़ हमेशा आनाकानी करती थी एडमिशन देने में, जिन्होंने अपनी जो सब्जेक्ट है एग्रीकल्चर से ट्वेल्थ कर रखी है उनको। तो इस साल आनंद ने भी वही चीज़ फॉलो करी है। उनने मना कर दिया कि बोल रहे हैं कि हम आपकी जो सब्जेक्ट हैं ये हम पहचान नहीं पा रहे हैं कि ऐसे कौन से सब्जेक्ट्स हैं जो आपने बोर्ड में पढ़ रखे हैं और आप ICAR की जो एलिजिबिलिटी है एबीसी उसको फुलफिल नहीं कर रहे हो। तो उनको आप इन्फॉर्मेशन बुलेटिन दिखाइए सबसे पहले कि वहाँ पे ट्वेल्थ में इंटर एग्रीकल्चर लिखा है, वहाँ पे इंटर एग्रीकल्चर के अलावा ऐसा कोई भी दूसरा सब्जेक्ट नहीं है जो हमने पढ़ नहीं रखा हो ट्वेल्थ में। ठीक है, आपने फिजिक्स पढ़ी है, केमिस्ट्री पढ़ी है, बायोलॉजी पढ़ी है, तो आप एलिजिबिलिटी बताइए ना। आप इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में दिखा दीजिए कि एग्रीकल्चर के साथ कौन से सब्जेक्ट हैं जिसको आप एक्सेप्ट कर रहे हैं। आप ICAR को इन्फॉर्म कर दीजिए अगले साल से कि हाँ अगर आपको एग्रीकल्चर वाला बच्चा चाहिए तो उसने कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ रखी हों, तो हम अपने बोर्ड में ऐड करवा दें, ट्वेल्थ बोर्ड में ऐड करवा दें, यूपी बोर्ड में, छत्तीसगढ़ में, बिहार में, हर जगह वो सब्जेक्ट ऐड करवा दें जिससे वो बच्चा ICAR के लिए एलिजिबल हो जाए। जब वहाँ पे इंटर एग्रीकल्चर करके आ रहा है तो इंटर एग्रीकल्चर के साथ दूसरे सब्जेक्ट वहाँ पे कोई भी ऐड नहीं है ट्वेल्थ में। अगर आप इन्फॉर्मेशन बुलेटिन को सही से देखेंगे तो आप किस बेस पे हमारे जो एडमिशन है उसको डिनाई करना चाहते हैं। अभी तो एक स्टूडेंट था मेरा जिसको आनंद मिला था, तो उसको मैंने वही चीज़ बताई कि आप मत करो एडमिशन उधर, मेरा मत लो एडमिशन, लेकिन मेरा नेक्स्ट जो अपग्रेड के बाद मुझे कॉलेज मिलने वाला है वो तो मुझसे मत छीनो। तो उन्होंने थोड़ा आनाकानी करी, लेकिन लास्ट में उन्होंने बोल दिया कि आप कल रिसबमिट कर दो, हम आपका अपग्रेड कर देंगे, लेकिन फिर भी आप एलिजिबल नहीं हो। तो किस बेस पे आप हमारा एडमिशन डिनाई करने वाले हो आगे, किस बेसिस पे? कोई भी बेस नहीं है, बेसलेस चीज़ों पे आर्गूमेंट कर रहे हैं वो आनंद वाले। सबसे पहली बात बेसलेस आर्गूमेंट है। आप इन्फॉर्मेशन बुलेटिन को पूरा प्रिंट करवा के ले जाना। लास्ट वीडियो में मैंने वही चीज़ बताई थी कि इन्फॉर्मेशन बुलेटिन ही आगे चीज़ फॉलो होगी और कहाँ पे लिखा है इंटर एग्रीकल्चर के साथ कौन से सब्जेक्ट्स कंपलसरी है। आपके इधर पीसीबी पीसीएम चलता होगा, ठीक है, आपके इधर होगी वो एलिजिबिलिटी, तो आप वो चीज़ ICAR में मेंशन करो जब चॉइस फिलिंग कर रहे हैं, या फिर आप पहले से इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में डलवा के रखो कि इंटर एग्रीकल्चर के साथ ये भी सब्जेक्ट्स कंपलसरी हैं तब हम एडमिशन देंगे। तो आपने तो ऐसा कुछ करवाया नहीं, तो गलती आपकी है। जूनागढ़ में भी लास्ट ईयर तीन चार स्टूडेंट्स थे जिनको एडमिशन देने में आनाकानी कर रहे थे, लेकिन एट लास्ट उनने भी एडमिशन लिया और बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं पिछले दो तीन सालों में जो पास आउट भी हो गए हैं। ठीक है, पास आउट भी हो गए हैं, एग्रीकल्चर स्टूडेंट है, जूनागढ़ ने डिग्री दी है उन्हें। और आनंद में कोई भी आनाकानी करता है तो सीधा आप ट्वीट करें और अपनी जो क्राइटेरिया है एलिजिबिलिटी इन्फॉर्मेशन बुलेटिन उसको स्क्रीनशॉट में लगा के रखें। ठीक है, ये बात हो गई आनंद जूनागढ़ की। अब हम बात करते हैं, हमारी अगली यूनिवर्सिटी है सोलन। सोलन में बीएससी Horticulture के लिए उन्होंने एबीसी वाले जो सब्जेक्ट्स के बच्चे हैं उनको डिनाई किया है, क्यों? एलिजिबिलिटी। अब वही चीज़ सेम जैसे मैंने आनंद के लिए बताया है, यही इंफॉर्मेशन बुलेटिन का स्क्रीनशॉट आप सोलन के लिए भी लगाएंगे और उसके लिए भी ट्वीट करेंगे। ऐसे बच्चे जिनका रिजेक्ट हुआ है सोलन में एबीसी के कारण, उनको भी एडमिशन मिलना चाहिए, क्योंकि इंफॉर्मेशन बुलेटिन में आपको बीएससी Horticulture के लिए जब आप एलिजिबिलिटी चेक करेंगे तो इंटर एग्रीकल्चर वाला भी एलिजिबल है, एबीसी पीसीए वाला भी एलिजिबल है। आप दिखा दीजिए कहाँ पे ऐसी लाइन लिखी है कि जहाँ बीएससी Horticulture के लिए एलिजिबिलिटी सिर्फ पीसीबी मांगी गई हो, ऐसी कहीं पे भी कोई लाइन नहीं है। तो सोलन को भी एडमिशन देना पड़ेगा। आपको अपने पॉइंट पे स्थिर रहना है और वो चीज़ हाईलाइट करना है कि सर आप इन्फॉर्मेशन बुलेटिन दिखा दीजिए कहाँ पे है, हम नहीं लेंगे आपके इधर एडमिशन, कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ देंगे एडमिशन, बट आप दिखाओ तो पहले कहाँ पे लिखा है ऐसी चीज़। तो एडमिशन डिनाई करना, रिजेक्ट होना कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको अपने पॉइंट से हटना नहीं है। रिसबमिशन की डेट है, रिसबमिट करना आप, वही चीज़ वापस से आपको फ़ोन करके बोलेंगे कि दोस्त आप सबमिट कर दो, हम आपका वेरीफाई कर देंगे, क्योंकि इसमें यूनिवर्सिटी की गलती है, उनने गलत तरीके से रिजेक्ट किए हैं आपके डॉक्यूमेंट्स, आपकी कोई भी गलती नहीं है इसमें, ठीक है। ये दो Universities हो गई। ये तीसरी यूनिवर्सिटी है यूएचएस बागलकोट। यूएचएस बागलकोट में यही सेम प्रॉब्लम है, लेकिन वहाँ पे प्रॉब्लम थोड़ा ऐसी है कि जिन्होंने अपना ट्वेल्थ पीसीबी से किया है और एबीसी से अपना एग्जामिनेशन दिया है, तो वो सब्जेक्ट ग्रुप के चक्कर में डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट कर रहे हैं। तो यूएचएस वालों से भी सभी से बोल रहा हूँ, जिनका भी यूएचएस रिजेक्ट किया है वापस से उनके पीछे लगे रहो, एलिजिबिलिटी दिखाओ, इन्फॉर्मेशन बुलेटिन दिखाओ, आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। जितने भी साउथ इंडिया के कॉलेजेस हैं, अगर आपकी बात को समझ नहीं रहे हैं, नॉर्थ ईस्ट के कॉलेज अगर आपकी बात को समझ नहीं रहे हैं, रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं, तो ट्वीट करो, टैग करो उनके ऑफिशियल्स को, उन तक बात पहुंच जाएगी, आपका काम हो जाएगा। उनके रिजेक्शन ईमेल और आपके इन्फॉर्मेशन बुलेटिन के दोनों के ही स्क्रीनशॉट आप ट्वीट कर दो, ठीक है, और ऑफिशियल्स को टैग कर देना और मुझे भी टैग कर देना, जिससे मुझे भी पता चले कि हाँ कौन कौन से बच्चे हैं जहाँ पे प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। तो आपके रिस्पॉन्ड करना चालू कर देंगे, कॉल्स उठाना चालू कर देंगे और मेल भी आपके रिप्लाई करना चालू कर देंगे। ये हमने बात कर ली तीन यूनिवर्सिटी। आचार्य एनजी रंगा, वहाँ पे भी सेम प्रॉब्लम है, अगर आपने पीसीबी से दिया और बहुत सारे बच्चे हैं जिनका एबीसी था तो उनके भी डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट हुए हैं। शुरू के जो डॉक्यूमेंट्स उन्होंने वेरीफाई किए थे वो तो कर दिए, लेकिन बाद के जो अभी कल परसों कर रहे थे वेरिफिकेशन, उनमें उन्होंने रिजेक्ट कर दिया वो डॉक्यूमेंट्स। तो आपको वहाँ पे भी इंफॉर्मेशन बुलेटिन का स्क्रीनशॉट उनको भेजते रहना है, जितने भी उनके ऑफिशियल्स हैं उनको भेजते रहना है और वो चीज़ ट्वीट कर देना है। चार Universities हैं जिन्होंने गलत तरीके से स्टूडेंट्स के डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट किए हैं। बाकी कहीं पे भी किसी भी यूनिवर्सिटी में गलत तरीके से डॉक्यूमेंट रिजेक्ट नहीं किया गया, चाहे आपने ट्वेल्थ पीसीबी से करी हो, भले ही आपने एग्जामिनेशन एबीसी से दिया हो, सबका वेरिफिकेशन हुआ है, सबका सिलेक्शन हुआ है और प्रोविजनल एडमिशन लेटर भी उनको जनरेट कर दिया गया है। अगर कोई यूनिवर्सिटी नहीं मान रही है, आपकी जो इनएलिजिबिलिटी वाला रिमार्क है वो नहीं हटा रही है, तो आप उनको रिक्वेस्ट करो कि सर आप हमें एडमिशन मत दो, बस ये रिमार्क हटा दो। आप ये लिख दो वहाँ पे रिमार्क में कि हमने डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करे तो एटलीस्ट हम मॉपअप में जाके दूसरी यूनिवर्सिटी जो हमको एडमिशन दे रही है वहाँ पे जाके हम ट्राई कर पाएंगे। इनएलिजिबिलिटी वाला जो रिमार्क है उसको आप ज़रूर हटवा लेना अगर कहीं आपके डॉक्यूमेंट्स में दिक्कत। इनएलिजिबिलिटी का मतलब है कि आप मॉपअप में एलिजिबल नहीं रह पाओगे फिर आगे काउंसलिंग में, तो इनएलिजिबिलिटी वाला रिमार्क हटवाने की कोशिश ज़रूर करना यूनिवर्सिटी से, जिससे आप आगे फ्यूचर में मॉपअप में एलिजिबल हो पाओ। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ वैल्यू मिली होगी। इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना जो भी इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं या फिर आगे फेस कर सकते हैं। ट्वीट कर देना अगर कहीं पे भी प्रॉब्लम जाती है और मुझे भी इन्फॉर्म कर देना किसी भी फेज़ में अगर आपको कहीं पे भी कोई यूनिवर्सिटी गलत तरीके से डॉक्यूमेंट रिजेक्ट करती है। मैं आपके साथ बिल्कुल हूँ, एंड तक हूँ। स्टार्टिंग से जिस दिन से मैंने A B C P C A के लिए वीडियो बनाया था उस दिन से आपने भले ही मेरे कहने पे सब्जेक्ट चेंज किया हो, लेकिन मैं उस दिन से जब तक आपका एडमिशन नहीं हो जाता तब तक आपके साथ हूँ और एडमिशन हम लेके रहेंगे, क्योंकि हमने इन्फॉर्मेशन बुलेटिन फॉलो किया है, हमने ऑफिशियल चीज़ फॉलो की है। अगर आपको कहीं पे दिक्कत है, एडमिशन नहीं देना है, तो आप वहाँ पे फॉर्म भरते टाइम इन्फॉर्म करिए हमको। ऐसा नहीं होता है कि छः महीने बाद इन्फॉर्म किया जा रहा है कि हाँ बेटा आपने ये गलती करी थी, ऐसा कुछ नहीं होता। आपको अपने पॉइंट पे स्टिक रहना है और एडमिशन आपको मिलेगा, क्योंकि आपकी मेहनत का ये एडमिशन है, किसी की भीख नहीं। वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ मैं आपको किसी नए वीडियो में। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें कृषि क्रांति यूट्यूब चैनल सचित आनंद के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।